M.L.A.s, M.P.s, आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत यह कार्यकरताओं का समेलन है, आप दूर-दूर से आए हैं जैसे राजिस्तान में रंथम बहुर है, रंथम बहुर में अगर आप जाएं आप गए होंगे तो आपे एक शेर को देखने गंटे लग जाते हैं, मतलब घूंडो उसको छे-साथ गंटे लगते हैं, और फिर एक जलक दिखती है, भाग जाता है आप में से लोग गए होंगे रंतमबोर, यहां पे पहली बार मैंने देखा है कि हजारों बबबरशेर एक साथ बैठे हुए हैं शांती से बैठे हुए हैं नफरत की बाजार नहीं है, महबत की दुकान है अहंकार नहीं है, नफरत नहीं है महबत है, इस्जत है, प्यार है यह फरक है, बीजेपी में और कॉंग्रेस पार्टी में विचारदारा की लड़ाई चल रही है कुछ दिन पहले, मैंने पार्लमेंट में अदानी जी वाला भाशन दे दिया देखाऊगा आपने, पार्लमेंट में देखा अब इनकी नई आदत है, वो टीवी आफ कर देते हैं पहले माइक आफ करते थे अब टीवी आफ कर देते हैं तो पता नहीं आप मेंसे सब ने देखा या नहीं देखा मगर BJP वालों ने जरूर देखा और उसके बाद मेरी जो लोकसवा की सदस्यता है उसे रद कर दिया जैसे गारी में एक्सेलरेटर दवाते है वैसे ही मेरे केस का एक्सेलरेटर दवा दिया और दो दिन में मतलब निर्णे लेज दिया पहली बार हिंदुस्तान में defamation के लिए maximum punishment दो साल की मेरी लोकसभा की जो membership पर रद कर दी क्यूंकि क्यूंकि डर लगता है डर लगता है जैसे ही दो चीज़े हैं आप एक काम करो Congress Party के बबर शेरो कोई भी BJP का कारे करता आपके सामने आए उससे उसके सामने अदानी नाम ले लो भग जाएगा एक से उसको सामने खड़ा कर आएगा वो कुछ भी के है आप उससे को भाईया एक बात बताओ ये आपके जो प्रदान मंत्री है इनके बीच में और एदानी जी के बीच में क्या रिष्टा है BJP वाला बग जाएगा तो पैनिक होता है डर लगता है उसके बाद दूसरा बाशन दिया प्रेस कॉन्फरेंस की तारीके आप मिला लीजिए जैसे ही मैंने लोकसभा में बाशन दिया वैसे ही मेरे केस पर एक्सेलेर्टर दबा दिया गया उसके बाद इंटरनाशनल फाइनेंशल अगबार में अधानी जी के बारे में कहानी आती है मैंने प्रेस कॉन्फरेंस किया जिस दिन प्रेस कॉन्फरेंस किया उस दिन नरेंद्र मोती जी ने स्पेशल सेशन लागू कर दिया और पहले महिला अरक्षन की बात नहीं थी आपको याद होगा पहले हिंदुस्तान के नाम को बदलने की बात थी याद है आपको इंडिया से भारत अब पहली बात कॉन्स्टिटूशन में साफ लिखा है इंडिया देट इस भारत मतलब दोनों नाम कॉन्स्टिटूशन में है मगर ये इन्होंने पहले नया भाना बनाया इंडिया वर्सिस भारत कोई जगड़ा नहीं इंडिया और भारत के बीच में मगर इन्होंने कोशिश की वहिया इंडिया और भारत के बीच में लड़ाई कर आओ थोड़े दिनों में उनको पता लगिया कि जनता इसको एकसेप्ट नहीं करेगी जनता ये बात को सुनने के लिए त्यार ही नहीं है प्राब्लम हो गई अब स्पेशल सेशन में क्या करें स्पेशल सेशन दो अनाउंस कर दिया अब क्या करें चलो महिला अरक्षन की बात करते हैं अब देखिए महिला अरक्षन का हमने पुरा समर्तन किया है राजीव गांदी जी पंचायती राज में महिला अरक्षन लाए थे हमने बिल का सब पार्टियों ने इंडिया ने जो हमारा गड़बंदन है सब पार्टियों ने कहा हम इस बिल को पूरा समर्थन देते हैं मगर इसमें हमारे दो-तीन सवाल है सवाल के जवाब दे दीजिए पहला सवाल इसमें OBC महिलाओं के लिए रेजर्वरेशन क्यों नहीं किया दूसरा सवाल BJP के लोग कहते हैं कि महिला अरक्षन करने से पहले नए सेंसस की ज़रूरत है और नए डिलिमिटेशन की ज़रूरत है यह सच नहीं है बाई और बेनो महिला अरक्षन को लागू करने के लिए विधान सभा और लोग सभा की 33% सीटें महिलाओं को आज दीशा सकती है मगर इन्होंने बहाना बनाया है यह चाहते हैं कि महिला अरक्षन तस साल में लागू हो हम चाहते हैं कि महिला अरक्षन आज लागू हो और OPC महिलाओं को महिला अरक्षन का फाइदा मिले अब पार्लिमंट में मेरा भाषन था तो भाषन के लिए मैंने थोड़ी रिसर्च की हमारे जो इंस्टिटूशन्स है जो संस्ताएं है उसमें OPC वर की दलित वर की आदिवासी वर की क्या भागिदारी है तो मैंने क्या किया हिंदुस्तान को 90 लोग चलाते हैं हिंदुस्तान को आज के हिंदुस्तान को MLA और MP नहीं चलाते हैं आज के हिंदुस्तान को प्रदान मंत्री 90 अपसरों के साथ चलाते हैं वो कौन है वो हिंदुस्तान की सरकार के सेक्रेटरी हैं हर मिनिस्ट्री को सेंट्रल मिनिस्ट्री को सेक्रेटरी चलाते हैं तो मैंने एक बात चेक्की कि यह जो लोग 90 लोग हैं जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं पूरा पूरा पावर इनके हाथ में हैं हिंदुस्तान किस ओर जाएगा शिक्षा में क्या निर्ने लिया जाएंगे स्वास में क्या निर्ने लिया जाएंगे नारेगा का डिजाइन कैसे होगा बोजन के अधिकार का डिजाइन क्या होगा यह 90 लोग चुनते हैं यह डिसाइड करते हैं तो मैंने सोचा देखता हूँ इन 90 लोगों में से नरेंद्र मोदी जी की सरकार में OBC कितने हैं नरेंद्र मोदी जी 24 घंटे OBC की बात करते हैं भाईयों और बहनों आज 90 लोगों में से तीन लोग OBC वर्क के हैं तीन लोग OBC वर्क के हैं और और बात सुनिए वो तीन लोग हिंदुस्तान के सिर्फ 5% बजट पे निरने लेते हैं मतलब तीन है और सरकार में उनकी कोई पावर नहीं है कोई नहीं सुनता उनकी उनको कोने में रखा हुआ है तो पर पार्लमन में मैंने एक और सवाल पूछा जो शायद हिंदुस्तान के लिए और सबसे महत्वपून सवाल है और वो ये है कि इस देश में ओबी सी कितने है दलित कितने है आदिवासी कितने है कौन से समाज के कितने लोग है और ये सवाल का जवाब सिर्फ कास्ट सेंसस से मिल सकता है जैसे ही मैंने कास्ट सेंसस की बात चुरू की पार्लमन आउस में आप देख लेना बीजेपी लोग बीजेपी के नेता बीजेपी के मंतरी, MLA सब चिलाने लगे मेरी अवास को दवाने की कोशिश की टीवी का कैमरा हिल गया कि देश के OBC को ये पता ना लगे कि हिंदुस्तान की सरकार को जो चलाते है नबे लोग जो चलाते है उनमें से सिर्फ तीन OBC वर्क से आते है नरेंद्र मोदी जी बीजेपी अदानी जी से डड़ते है अदानी जी शब्द को अगर विपक्ष का कोई बोलता है बीजेपी के कार्य करता प्रधान मंत्री मंत्री सब हिलने लगते हैं पीवी ओफ हो जाता है माइक बंद हो जाता है दूसरी तरफ जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी का सेंसर्स की बात करती है जो मैंने बात उठाई पार्लेमंट हाउस में नबे लोगों में से तीन लोगों भी सी क्यूं है पांच परसंट बजट इन लोगों के हाथ में क्यूं है क्या भी सी अब आदी पांच परसंट है क्या 5% है नई ये कोई नहीं जानता कोई कहता है 50% कोई कहता है 45% कोई कहता है 55% मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ किसी को चोट लगती है पहला काम क्या करते है पहला काम हस्पताल में ले जाते हैं कहते भहिया X-ray करो X-ray करो पता लगाओ कि असलियत क्या है हड्डी तुटी है हाँ या ना कौनसी हड्डी तुटी है का सेंसर्ज भाई और बेहनों X-ray है का सेंसर्ज से पूरा पता लग जाएगा हिंदुस्तान में कौन-कौन लोग है महिलाएं कितनी है OBC कितने दले तादिवासी माइनोरिटी जेनरल कितने है पता लग जाएगा एक सरे के बाद काम किया जा सकता है अगर हम OBC को भागी त्यारी के देने की बात करते है तो बिना कास सेंसस ये किया ही नहीं जा सकता है तो प्रधान मंत्री 24 गंटा OBC की बात करते है OBC की इज़त की बात करते है तो फिर प्रधान मंत्री कास से क्यों ड़ते है प्रधान मंत्री जी अगले भाशन में आप हिंदुस्तान को बता दीजिए कॉंग्रेस पार्टी ने कास्ट सेंसस किया था आकड़े आपके पास है उन आकड़ों को आप हिंदुस्तान के सामने रख दीजिए हिंदुस्तान के जमता को दिखा दीजिए और अगला जो सेंसेस है उसको आप कास्ट बेसेश पे कीजिए OBC का अपमान मत कीजिए OBC को धोका मत दीजिए अब आप देखना आप देखना नरेंद्र मोदी जी ना अधानी जी के बात कर सकते हैं और ना OBC सेंसेस की बात कर सकते हैं उनके भाषन देखना आप आने वाले समय पर भाषन देखना ओपी सेंसेस पर वो एक शब नहीं बोल पाएंगे आपके समने आकड़े नहीं रख पाएंगे अधानी जी के बारे में एक शब नहीं बोल पाएंगे सच्चा ही यह है यहाँ पे राजिस्तान में हमारी सरकार ने आप से जूटे वाइदे ने किये 21 लाख किसानों को 14,000 करोर रुपए राजिस्तान की सरकार ने दिया है चिरंजी स्वास योजना को आप जानते हो कुछ दिन पहले मैं रेलवे स्टेशन में कुल्वियों से बात करने गया उन्होंने मुझे बुलाया उन्होंने मेरा एक वीडियो देखा और उन्हें आप से बात करना चाहते हैं मैं गया उनकी समस्या समझने उनकी दिल की आवाज को सुनने मुझे कहते हैं राहुल जी राजिस्तान में राजिस्तान की सरकार ने जो स्वास पे काम किया है उसने हमारी जान बचा दी हमारे घुटने खतम हो गए हम वजन ने उठा पा रहे हैं राजिस्तान की सरकार ने हमारी मदद की हम ये कभी नहीं बूल सकते हैं शिक्षा में तीन हजार छेसो इंग्लिश मीडियम स्कूल हमने खोले हैं अब आप एक काम कीजिए मैंने काम किया इसलिए मैं बोल रहा हूं आपको लोग सभा में मैं आपको एक बाद रताता हूं लोग सभा में एक दिन मैंने देखा बीजेपी के एंपी अंग्रेजी के खिलाफ लंबा भाशन दे रहे हैं और हिंदी के बारे में बोल रहे हैं हिंदी सबको सीखनी चाहिए मगर अंग्रेजी भी सीखनी चाहिए दुनिया में अगर आप किसी से बात करना चाहते हो आपको अंग्रेजी की जरुरत होगी हिंदुस्तान में अगर आप किसी से बात करना चाहते हो आप हिंदी में कर सकते हो दोनों की जरुरूरत पड़ती है, बाद में गया पीछे, सुनिए, सुनिए, बाद में मैं पीछे गया, और मैंने उनसे पूछा भहिया, एक बात बताईए, सुनिए, डिस्टर्ब मत कीजिए, मैंने पीछे गया, मैंने का उनसे भहिया, एक बात बताईए, आपने अंग्रे मीडियम स्कूल में जाते हैं या अंग्रेजी मीडियम स्कूल में English मीडियम स्कूल में जाते हैं मतलब यह चाहते हैं कि इनके बच्चे अंग्रेजी सिखें और गरीबों के बच्चे अंग्रेजी ना सिखें मतलब दो हिंदुस्तान बने इनके बच्चे अंग्रेजी सीख कर अमरीका जाए जापान जाए चायना जाए और गरीबों के बच्चे अंग्रेजी ना सीखे और बाकी दुनिया में ना जा पाए बाकी दुनिया से बाचीप ना कर पाए हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें एक हिंदुस्तान चाहिए तो बबर शेरो आपकी सरकार ने और आपने क्योंकि यह सरकार आपकी है आपने राजिस्तान के लोगों को स्वास दिया आपने कर्जा माफ करवाया भाईया यहां पे सिलिंडर कितने का है यह गेलोड जी ने खारगे जी ने मैंने यह हमने नहीं किया है यह कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता ने हमें कह के करवाया है कॉंग्रेस के कार्य करता ने नरेंद्र मोदी जी पूरे देश में माताओं भेनों से पैसा झीन कर दो तीन उद्योग पतियों के जेब में डाल रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरताओं ने राजिस्तान की महिलाओं को पांच सो रुपए का ग्यास सिलिंडर दिलवाया है ये भुलिये मत सो युनिट मुफ्थ एलेक्रिसिटी बिर्जनी आपने दी इंद्रा रसोई में आठ रुपए के लिए खाना आप देते हो मैंने आपको हतियार दिये हैं चुनाओं का समय है बीजेपी के कार्यकरता आपके सामने आएंगे दो सवाल पूछिए का सेंसस क्यों नहीं करवा रहे हो अधानी जी को आपने कितना फाइदा पहुचाया देश को बता दो हमने आपको स्वास दिया पाच्सो रुपए का सिलिंडर दिया करजा माफ किया यह आपके हतियार है मैदान में जाईए सच्चाई रखिये और यह जो नफरत फलाते हैं इनके नफरत के बाजार के अंदर मोहबत के दुकान खोलिए धन्यवाद जैन